तो गाइस काफी लोग मुझे पूछ रहे हैं कि भाई ये जो सेल है इसके अंदर बीस हजार के आसपास कोई अच्छा फोन बताओ। एंड देखो सेल के अंदर काफी सारे महंगे फोन जो है उनके ऊपर अच्छे अच्छे डिस्काउंट्स देखने को मिल रहे हैं। एंड अभी के टाइम पे ये जो फोन है पोको का F5, ये फ्लिपकार्ट के bbd sale के अंदर भाई बहुत ही तगड़े डिस्काउंट में अवेलेबल है। भाई ये फोन आपको इक्कीस हजार रुपए में मिल रहा है सारे ऑफर्स लगाने के बाद में। एंड एट that price बहुत ही ज्यादा क्रेजी स्मार्टफोन है। मैं आपको बताता हूँ, देखो पहले बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ, काफी मजबूत है, पीछे प्लास्टिक है लेकिन काफी अच्छे क्वालिटी का प्लास्टिक इन लोगों ने यूज करा है, तो कहीं से आपको चीप फील नहीं देगा फोन, ठीक है। हालांकि जो इसका डिजाइन है वो आपको ऐसा लगेगा कि थोड़ा सा पुराना हो गया है, बोरिंग हो गया है, लेकिन कहीं से भी बहुत ज्यादा ऐसा एकदम अजीब सा नहीं लगेगा, काफी अच्छा मिनिमलिस्ट बढ़िया डिजाइन लगता है। साइड का जो फ्रेम है वो भी थोड़ा सा ऐसा लाइक बोलते हैं ना फ्लैट टाइप का है and side mounted fingerprint scanner आता है जिसकी स्पीड सुपर्ब है भाई। एंड फ्रंट में जैसे आप लोग जाते हो तो भाई आपको इसका जलवा दिखता है। ये तीस हजार रुपए का फोन था बट इसका जो फ्रंट डिस्प्ले का मतलब फ्रंट पूरा पोर्शन ही है जो, ये बहुत ही ज्यादा मॉडर्न, बहुत ही ज्यादा जबरदस्त दिखता था, क्योंकि आप लोग इसके बेजल्स देखो कितने कम हैं, चारों साइड से आपको बहुत पतले पतले बेजल्स देखने को मिलते हैं। ये ऑलमोस्ट 6.67 इंच की ten eighty P full H D plus वाली सुपर एमोलेड डिस्प्ले देखने को मिलती है, वो भी एक 10 बिट वाली डिस्प्ले है भाई। एंड कॉर्निंग गोरिल्ला ग्लास 5 से प्रोटेक्टेड भी है। एंड ये डिस्प्ले बहुत ही ज्यादा अच्छी क्वालिटी की है। ये फोन के अंदर one of the best display आती है भाई, काफी ज्यादा ब्राइट है, काफी अच्छे कलर्स दिखाती है। गेम्स खेलो या फिर आप लोग नॉर्मल कोई भी काम करो, मूवीज देखो, आपको मजा आएगा। डिस्प्ले में आपको कहीं से भी शिकायत फील नहीं होगी। अब इसके अंदर 64 मेगापिक्सल का मेन कैमरा, 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का माइक, मतलब एक ऐसे कैमरा दिया हुआ है माइक्रो वाला। बाकी फ्रंट में हमको 16 मेगापिक्सल का फ्रंट फेसिंग कैमरा देखने को मिलता है। जब ये 30,000 में था तो ये ओके ओके कैमरा था, हाँ, नेचुरल फोटोज देता था, अच्छी अच्छी थी। लेकिन जब ये 21,000 में आ रहा है भाई, बहुत ही सुपर्ब कैमरा है, आपको अच्छा खासा जो मेन सेंसर है वो अच्छा खासा क्वालिटी का फोटो निकाल के दे देगा, कोई भी आपको शिकायत नहीं आएगी, ठीक है। उसके साथ में इवन अल्ट्रा वाइड भी काफी बढ़िया परफॉर्म करता है और सेल्फी शूटर भी काफी अच्छा, काफी नेचुरल फोटोज दे लेता है। तो मेरे को ओवरऑल कैमरा से कोई शिकायत नहीं है, स्पेशली अगर ये बीस इक्कीस हजार रुपए में आ रहा है तो बहुत अच्छे क्वालिटी के कैमरा दे रहा है। अब बढ़े परफॉर्मेंस की तरफ, तो भाई इस फोन के अंदर हमको स्नैपड्रैगन 7 प्लस जेन 2 देखने को मिलता है, which is very very powerful. आपको इसके अंदर इतना तगड़ा परफॉर्मेंस देखने को मिलेगा जो आप लोग सोच भी नहीं सकते। 9 लाख का एन टू टू स्कोर निकाल के दे रहा है, वो भी N two two nine point five version है, सोचो। उसके बाद U F S 3.1 storage, काफी जबरदस्त ओवरऑल परफॉर्मेंस भाई। गेमिंग करना है, नॉर्मल टास्क करना है, कोई भी काम में आपको कहीं से भी शिकायत नहीं कि बहुत सारे स्पीड टेस्ट बना रखे हैं मैंने इसके, आप लोग जाकर चेकआउट कर सकते हो भाई। आपको बहुत तगड़ा परफॉर्मेंस निकाल के देता है। ये जो सेवन जेन टू है ये एक्चुअली में एट जेन वन का लेवल का परफॉर्मेंस निकाल के दे रहा है, ट्रिपल एट से तो ऊपर है फॉर श्योर। तो वो लेवल का परफॉर्मेंस इसके अंदर देखने को मिल रहा है। गेमिंग करो या बेसिक काम में तो आपको कहीं से भी शिकायत आएगी नहीं भाई कि आपको कहीं से स्लोनेस या जिटरनेस फील होगा। इवन जब गेमिंग करोगे आप लोग तो अच्छी खासी सिक्सटी एफ पी एस गेमिंग ये फोन करवा देता है, which is very nice. Even ये नाइनटी एफ पी एस की गेमिंग कराने की कैपेबिलिटी रखता है, विच इज इंसेन भाई। इक्कीस हजार रुपए का फोन है, let me remind you that again भाई, सुपर्ब है, ठीक है। बाकी साउंड वगैरह भी बहुत जबरदस्त है भाई, स्टीरियो स्पीकर्स है, आईआर ब्लास्टर है, हेडफोन जैक है, तो सारी चीजें आपको देखने को मिल जाती है। स्पीकर्स की क्वालिटी भी जबरदस्त है भाई। Side mounted fingerprint scanner है which is very fast and reliable. जैसे आप लोग देख रहे हो ये टैप करते ही तुरंत खुल जाता है। एंड जो फ्रंट फेसिंग कैमरा है वो भी एकदम फास्ट है भाई, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। कॉल वगैरह करके देखा था मैंने, मेरे को मैंने इसका फुल रिव्यू बना रखा है ऑलरेडी, तो आप लोग अगर वो देखोगे तो आपको ज़्यादा आइडिया लग जाएगा। मेरे को ऐसा कहीं मेजर शिकायत देखने को नहीं मिली। अगर ये तीस हज़ार का भी आता तो मेरे लिए एक अच्छा फोन था, लेकिन जब ये इक्कीस हज़ार में आ रहा है भाई तो बहुत ही ज़्यादा सुपर फोन है। बाय the way बिल्कुल स्पॉन्सर्ड नहीं है, जो है रियल है भाई, जो बात मैं बता रहा हूँ यहाँ पर बहुत सुपर लगा मेरे को तो। बाकी इसके अंदर आपको जो ये MIUI देखने को मिलता है ये भी काफ़ी अच्छा है, काफ़ी ऑप्टिमाइज्ड है। मेरे को बग वगैरह काफ़ी ना के बराबर देखने को मिला, काफ़ी स्मूथ यूआई है भाई ये वाला, तो अच्छा लगा मेरे को। और प्लस इसके अंदर खुद का इनका डायलर भी आ जाता है, इसकी हेल्प से होता है कॉल रिकॉर्डिंग वगैरह करने में आपको कोई दिक्कत आती नहीं है, तो मस्त लगा मेरे को। अब बहुत सारे लोगों को शिकायत ये थी भाई पोको के फ़ोन्स के मदरबोर्ड डेड हो जाते थे, बहुत सारे इश्यूज आते थे सॉफ्टवेयर अपडेट का, लेकिन यहाँ पर पोको वाले ने इस चीज़ को एड्रेस करने के लिए दो साल की वारंटी दी है, तो ये भी एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट हो जाता है। सो मेरे हिसाब से भाई ट्वेंटी वन थाउजेंड में one of the best phone है, आप लोग बिंदास कंसिडर कर सकते हो। मेरी तरफ से फुल रिकमेंडेशन है, स्पेशली अगर आप लोग कोई अच्छा फोन ढूंढ रहे हो जिसका डिस्प्ले अच्छा हो, कैमराज अच्छे हो, स्टीरियो स्पीकर्स हो, मतलब एक वेल बैलेंस्ड फोन हो, स्पेशली गेमिंग वगैरह भी अच्छी करवा देता हो, फॉर श्योर फुल रिकमेंडेशन भाई मेरी तरफ से। बाकी इतना ही था, I hope आपको वीडियो पसंद आएगी, पसंद आए तो भाई लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। And thank you so much for watching this video guys, bye bye.